एक जंगल में एक बंदर और एक हाथी की दोस्ती की कहानी है। ये दोनों अलग-अलग प्रकार के जीवन जीते थे। लेकिन उनकी अध्भुत और अनूठी दोस्ती जंगल में हर किसी को प्रेरित करती थी। बंदर का नाम बबलू था। वह बहुत ही चालाक और शरारती था, लेकिन उसके दिल में सच्चाई और साधगी का बसा हुआ था। बबलू का सपना था कि वह जंगल का राजा बने और सभी जानवरों के बीच में सुलह कराए। दूसरी ओर हाथी का नाम गजोदर था। वह विशाल, शांत और सहानुभूती भरे व्यक्तित्व के धनी थे। गजोदर का सपना था कि वह अपने साथियों को शांती और सुरक्षा प्रदान करे। जंगल में हर किसी का साथ देकर। एक दिन बबलू और गजोदर का मिलन हुआ। शुरुआत में उनके बीच में कुछ अविश्वस्मियता और अग्यातता थी।